Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग infrastructure में health के टॉपिक को फाइनली फिनिश कर देंगे, क्योंकि बहुत लंबे समय से यही टॉपिक चल रहा है, बहुत लंबा टॉपिक था health हमारा, लेकिन इसने हमें काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बताया। ऐसे ही कुछ चीज़ें आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाओगे। तो वो कौन-कौन सी चीज़ें गाइस, तो ये अर्बन एंड रूरल एरिया के बारे में है, जिसने हमें अर्बन एंड रूरल में डिवाइड किया। आपको पता है अर्बन बोले तो शहर और रूरल बोले तो गांव या आपका मतलब शहर से हटके गांव, ठीक है। अब गाइस क्या फर्क है health में हम लोगों के यहाँ पर, तो गाइस अगर बात करी जाए हमारी टोटल पॉपुलेशन का 70% पॉपुलेशन रूरल एरिया में रहते हैं और सिर्फ 30% पॉपुलेशन हमारी अर्बन एरिया में रहती है, यानी कि शहरों में। लेकिन 70% पॉपुलेशन रूरल एरिया में रहने के बावजूद वहां पे सिर्फ टोटल हॉस्पिटल के 20% हॉस्पिटल है, मान सकते हो, यानी कि इतना बड़ा एरिया 70% पॉपुलेशन रहती है वहां, लेकिन वहां पे सिर्फ 20% हॉस्पिटल है। 50% डिस्पेंसरी है, चलो 50% 50% डिस्पेंसरी तो हमने बांट ली, लेकिन हमारी इतनी पॉपुलेशन रूरल एरिया में रहती है और वहाँ पे हॉस्पिटल की संख्या सिर्फ 20% है, और जबकि बाकी 80% हॉस्पिटल आपके अर्बन एरिया को कवर करते हैं जहाँ पे सिर्फ 30% पॉपुलेशन है। तो कितना बड़ा ह्यूज डिफरेंस है गाइज यहाँ पर कि हमारी ज़्यादा जनसंख्या जहाँ पर रह रही है वहाँ पे, लाइक हमारे इतने लोग यहाँ रह रहे हैं और इतने लोग यहाँ रह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ गिनती के हॉस्पिटल है और यहाँ पे सिर्फ हॉस्पिटल भरे पड़े हैं। तो कितना आप समझ सकते हो यहाँ पे लोगों की लाइन लगी रहती होगी एक हॉस्पिटल के बाहर। तभी उन्होंने सेकंड पॉइंट क्या बताया आपको, थर्ड 0.36 हॉस्पिटल्स अवेलेबल हैं 1 लाख लोगों में, यानी कि एक हॉस्पिटल भी अवेलेबल नहीं है एक लाख, एक लाख लोगों पर। और जबकि अगर हम अर्बन एरिया की बात करें तो 1 लाख लोगों के सामने 3.6 हॉस्पिटल नजर आते हैं। तो आप समझ रहे हो कि कितना ह्यूज डिफरेंस है यहाँ पे, 0.36 और 3.6 नंबर सेम है लेकिन पॉइंट का फर्क आ जाने से पूरा डाटा कितना चेंज है। इसके बाद गाइस हमारे यहाँ पर अराउंड 380 मेडिकल कॉलेज है, इससे ज़्यादा ही है बल्कि, और 44,000 मेडिकल एवरी ईयर ग्रेजुएट्स पास होते हैं, बट फिर भी हमारे देश में डॉक्टर्स की कमी है। सबसे ज़्यादा कमी रूरल एरियाज में डॉक्टर्स की है यहाँ पर, और इसके अलावा यहाँ पर इंडिया में रूरल एरियाज में बहुत सारी जगह ऐसी भी हैं हॉस्पिटल्स यहाँ पे सर्जरीज कुछ नहीं होती है, जहाँ पे प्राइमरी health सेंटर्स तक नहीं है रूरल एरिया में। तो ये हमें पता चलता है। दूसरा, हमारे जितने ग्रेजुएट्स हर साल पास होते हैं उसका 20% ग्रेजुएट्स बाहर चला जाता है फॉरेन में अपनी डॉक्टर आगे काम करने के लिए, क्योंकि इंडिया में चाहे वो कह लो कि जॉब नहीं मिलती या सैलरी पैकेज अच्छा नहीं है तो वो बाहर शिफ्ट हो जाते हैं, माइग्रेट हो जाते हैं।
ठीक है, माइग्रेशन करा लेते हैं ना, तो वहाँ पे चले जाते हैं वो लोग। इसके बाद गाइज हमारे यहाँ पे 20% पुअरेस्ट लोग अपनी इनकम का 12% खर्च करते हैं सिर्फ health पर। जो सबसे गरीब लोग हैं ना वो सबसे ज़्यादा health पर खर्च करते हैं, और जबकि अमीर लोग सिर्फ अपनी इनकम का 2% अपनी health पर खर्च करते हैं। ये मैं नहीं कह रही, आपके बुक का डेटा कह रहा है, जो आपको एक देश की सच्चाई नजर आ रही है। इसके बाद हमारे पास गाइस एक मतलब लाइक देश में जो भी health चीज़ें हैं उसके एक अच्छा खासा वो तो हमें पता चल गया क्या नेगेटिव इफेक्ट हुए हैं, लेकिन उसी को क्रिटिकल असेसमेंट किया गया है हमारी बुक में। तो क्या-क्या चीज़ें बताई गई है। फर्स्ट पॉइंट है inequitable distribution of health service. तो वो तो हमें यहीं पे नजर आ गया कि इनइक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन है health सर्विस का। रूरल एरियाज में क्यों हॉस्पिटल्स नहीं है, होने चाहिए ना। अर्बन एरियाज में इतनी कम पॉपुलेशन होने के बाद भी इतने सारे हॉस्पिटल हैं, तो वो चीज़ है हमारे देश की health का, health स्ट्रक्चर के बारे में पता चल रहा है। सेकेंड पॉइंट, कम्युनिकेबल डिसीजेज बहुत ज़्यादा है इंडिया में, लाइक एड्स, एचआईवी इंडिया में बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम्युनिकेबल डिसीजेज जो एक से दूसरे में फैल जाती है वो डिसीजेज भी इंडिया को रोकने की ज़रूरत है। थर्ड, पुअर सैनिटेशन फैसिलिटी, ये हम सब जानते हैं कि यहाँ पर अभी बहुत सारी ऐसी जगह जहाँ पे इवन सैनिटेशन की फैसिलिटी नहीं है, तभी बहुत ज़्यादा जोर अभी पिछले सालों में दिया गया था कि टॉयलेट्स घर में होने चाहिए, बनवाने चाहिए, राइट। तो इस पर भी एफर्ट्स करे जा रहे हैं, लेकिन अभी भी हम बहुत ज़्यादा इन चीज़ों में पीछे हैं। फोर्थ पॉइंट है guys, lack of man power. जब इतने लोग हमारे यहाँ से पास आउट होकर भी बाहर चले जाते हैं और इंडिया में काफ़ी लोग हैं जिन्हें जॉब्स नहीं मिल पाती, तो लैक ऑफ मैन पावर तो होगा ही ना। लोग पढ़े लिखे नौकरी नहीं मिलती है तो लैक ऑफ मैन पावर तो होगा ही। तो ये भी हमारे देश में health infrastructure की कमी है कि सफिशिएंट लोग ही नहीं है हॉस्पिटल में देखने के लिए, डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं है। उसके बाद है मेल न्यूट्रिशन, जिस पर मुझे लगता है सबसे ज़्यादा सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है। मेल न्यूट्रिशन का मतलब क्या है गाइस, जो बच्चे होते हैं या जवान हो गए उनको प्रॉपर एक न्यूट्रिशन की मात्रा जो बॉडी के लिए चाहिए होती है वो नहीं मिल पाती। जैसे छोटा बच्चा उसे दूध नहीं मिल पा रहा है, उसे खाने की चीज़ें नहीं मिल पा रही, विटामिन्स नहीं है, प्रोटीन नहीं है, तो वो कैसे बड़ा होगा, कैसे ग्रो करेगा। तो वो सबसे ज़्यादा आपको मैंने पिछली भी वीडियो में बताया था कि कितने लाखों बच्चे हमारे देश में हर साल मर, मरते हैं मेल न्यूट्रिशन की वजह से। इसके बाद role of a private sector अभी उतना ज़्यादा इंप्रूव नहीं हुआ। यहाँ पर ये चीज़ है कि प्राइवेट और सरकारी दोनों को मिलकर health को और ज़्यादा इंप्रूव करना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर का रोल आपको पता ही है, हम लोगों को जब हम अपनी नज़र से देखते हैं तो हमें लगता है एक आ, हमसे कोई पैसा लूट रहा है, हमसे ज़्यादा चार्ज करा जा रहा है अमाउंट, हम सरकारी में नहीं जा सकते, लेकिन जा सकते हैं मतलब सरकारी में, लेकिन जनरली लोग प्रेफर नहीं करते। वो कहते हैं कि बेटर फैसिलिटी के लिए प्राइवेट में जाएं, बट फैसिलिटी के नाम पे प्राइवेट में बहुत ज़्यादा लूटा जाता है, तो उसको इम्प्रूव करने की भाई ज़रूरत है। तो ये हमारे यहाँ का health infrastructure है, जो कि मुझे तो बड़ा ही बकवास लगता है। और आई होप आप लोगों को गाइस समझ आया होगा। अगर ये वीडियो समझ आई है तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर आपका कोई भी डाउट है तो इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। Thank you.